हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे B.Ed First Semester Syllabus के बारे में डिस्कस करेंगे कि B.Ed First Semester में कितने सब्जेक्ट होते हैं, कितने कितने नंबर के पेपर होते हैं। और काफ़ी सारी कमेंट्स ये आ रहे थे कि हमारा ग्रेजुएशन में बीए है, बीएससी है, बीकॉम है, तो हमारा फाइनल ईयर में ये ये सब्जेक्ट हैं, तो हमें कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए जिससे हमारा अच्छा नंबर आ सके। अगर आप भी कंफ्यूज हैं कि हमें कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए B.Ed First Semester में जिससे हमारा नंबर अच्छा आ सके, इस वीडियो को पूरा देखें, आपको सही से जानकारी हो सके कि आप लोगों को दूसरे से जानकारी लेनी नहीं पड़ेगी। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं वीडियो को। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन करें। आपको इस चैनल से यूपी बीएड की जो भी अपडेट्स रहती हैं समय समय पर सबसे पहले आपको इस चैनल से मिलेगी। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो को। तो देखिए, B.Ed First Semester में चार सब्जेक्ट होते हैं और ये चारों सब्जेक्ट आपके कंपलसरी होते हैं, ठीक है। आपका ग्रेजुएशन में चाहे कुछ भी हो, यानी कि बीए, बीएससी, बीकॉम कुछ भी हो, आपको इन चारों सब्जेक्ट को लेना पड़ेगा। ग्रेजुएशन से आपका एक भी सब्जेक्ट नहीं रहता है। जो ग्रेजुएशन से आपका सब्जेक्ट रहता है वो स्टार्ट होता है सेकेंड सेमेस्टर में, ठीक है। फ़र्स्ट सेमेस्टर में इन चारों सब्जेक्ट को आपको लेना पड़ेगा, आपकी चाहे कोई भी स्ट्रीम हो। तो चलिए फटाफट देखते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट हैं और कितने कितने नंबर के ये पेपर होते हैं। तो पहला सब्जेक्ट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, शिक्षा और अधिगम के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य, ठीक है। ये पहला सब्जेक्ट है और ये कितने नंबर का पेपर होता है? ये सत्तर नंबर का होता है पेपर आपका रिटर्न होता है। उसके बाद तीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल इसमें होता है। टोटल एक सब्जेक्ट का आपका हंड्रेड मार्क्स है, ठीक है। उसके बाद सेकंड सब्जेक्ट की बात करें तो सेकंड सब्जेक्ट है आपका शिक्षण व अध्ययन का मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य। ये भी आपका सत्तर नंबर का पेपर होगा और तीस का आपका प्रैक्टिकल होगा, तो टोटल आपका हंड्रेड हो गया, ठीक है। उसके बाद है तीसरा सब्जेक्ट आपका है विद्यालय प्रबंध एवं स्वास्थ्य विज्ञान, ठीक है। ये भी आपका सत्तर नंबर का एग्जाम होता है, इसमें सत्तर नंबर का। उसके बाद तीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है कॉलेज में। ये टोटल हो गया आपका हंड्रेड मार्क्स का। चौथा सब्जेक्ट है आपका समावेशी शिक्षा, ठीक है। इसमें बालकों के बारे में आपको जानकारी दी जाती है, ये भी सत्तर नंबर का होता है और तीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल हो गया। टोटल इसमें हो गया सौ। तो इन चारों सब्जेक्ट को बात करें तो चार सौ का हो गया और टोटल पूर्णांक होता है इसमें पाँच सौ का। तो सौ नंबर जो अलग से हो रहा है वो आपका इंटरनल हो जाता है, यानी कि कॉलेज की तरफ से दिया जाता है। हंड्रेड में से आपको सत्तर अस्सी आराम से मिल जाता है। तो ठीक है, पाँच सौ नंबर का आपका होता है टोटल पूर्णांक B.Ed First Semester में, ठीक है। और चारों सेमेस्टर में आपके पाँच पाँच सौ के होते हैं पूर्णांक, यानी कि दो हज़ार का टोटल होता है, ठीक है। तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि B.Ed First Semester में कितने सब्जेक्ट होते हैं और हमें कौन से सब्जेक्ट को लेना चाहिए। आपका कन्फ्यूजन भी दूर हो गया होगा। तो ये देखिए, आपका चारों सब्जेक्ट ये कंपलसरी रहेगा, आपका ग्रेजुएशन में कोई भी स्ट्रीम हो।
जो बी वो ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट होता है वो आपका सेकंड सेमेस्टर से स्टार्ट होता है, ठीक है। अगर आप लोगों को सेकंड सेमेस्टर के बारे में जानकारी चाहिए कि सेकंड सेमेस्टर में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं और कौन-कौन से सब्जेक्ट हम ले सकते हैं, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में येस करके टाइप करके बताइए, तो मैं उसकी वीडियोस ला दूंगा कि बीएड सेकंड सेमेस्टर में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं। तो इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन करें। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। Thanks For Watching.